नमस्कार दोस्तों स्वागत करते हूं आप सभी को टिकिराच यूटूब चैनल पर आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप नई निताल बैंक या फिर किसी भी बैंक का इमेल आईडी को कैसे आप चेंज कर सकती हो या फिर अपडेट कर सकती हो ओनलाइन तो जान निकले इस वीडियो को शुरू से लेकरन तक जरूर देखेगा और यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब करके उस बैल आईकोन को जरूर दबाना ताकि हमारे वीडियो का हर अपडेट आप तक पहुंच स चाहिए तब जाकी है आप अपना इमेल आईडी को अपडेट कर पाएंगे नेट बैंकिंग लोगिन करके ठीक है लेकिन दोस्तों यह आपके पास आपका बैंक का इमेल इंटरनेट बैंकिंग एक्टिवेशन नहीं है एक्टिवेट नहीं है तो वो केसमें आपको एक लिखना है लेटर उपर में आपको यहां पर लिखना है डेट ठीक है जिस डेट पर आप इस एप्लिकेशन को सब्मीट करोगे वो डेट आपको यहां पर लिखना है उसके बाद में तू दा ब्रांच मेनेजर उसके बाद में आपका ब्रांच का ना बैंक का नाम दीजेग उसके बाद में subject में request to change my email ID in my bank account उसके बाद में respected sir I am writing this letter to inform you that I want to update my email ID which is hello either at email.com आपका जो email ID है वो आपको यहाँ पर बढ़ना होगा ठीक है और उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर मैंने update दिया है ठीक है अपडेट है तो आपको यहाँ पर change देना है I want to change my email ID तो आपका इसाब से देदी जगा उसके बाद में on my bank account so it is my humble request to you to kindly change my email ID in my bank account to prevent my personal information from being lost it is my request to you please do the above mention update as soon as possible I hope you would immediately look into the issue उसके बाद में यहाँ पर रिकार्ट लिखना है आपका नाम यहाँ पर लिखना है आपका account number यहाँ पर लिखना है और यहाँ पर आपका CIF number लिखना है जो कि आपके passbook पर रहेगा और यहाँ पर email ID to be update लिख की यहाँ पर आपका email ID भरना है जो email ID आप update करना चाहते है तो दोस्तो इस प्रकार से आपको जो है एसा लिखना है ऐसा लिखने के बाद में branch manager को आपको submit करना है तो दोस्तो यह दि आपको यह दि PDF में download करना चाहते है तो नीचे आपको link मिल जाएगा आप direct download करके भी आप copy कर सकते हो ठीक है तो दोस्तो आपको क्या करना है बेसिकली यह सभी लिखने के बाद में एक लेटर लिखने के बाद में जाके आपका branch manager को जो है आप जो submit करने के बाद में आपका email ID update हो जाएगा तो दोस्तो thank you so much for watching till then bye